पच्चीस दिसंबर यानी कि बड़ा दिन, क्रिसमस का यह दिन। कहते हैं क्रिश्चियन समुदाय के लोगों के लिए यह दिन जो है बेहद ही खास है। और ऐसे में क्रिसमस को लेकर के कोयलांचल धनबाद का जो बाज़ार है वो पूरी तरह से सजकर तैयार हो गया है। हम इस वक्त धनबाद के हीरापुर बाज़ार में हैं और हमारे पीछे देख सकते हैं कि किस तरीके से क्रिसमस का जो बाज़ार है वो पूरी तरह से सज गया है और कितने सारे जो है आइटम्स दुकानों में लगाए गए हैं। और क्या कुछ देखिए किस तरीके से क्रिसमस के ड्रेसेस भी हैं यहाँ पर, क्रिसमस के स्टिकर्स भी हैं, वो अलग अलग तरह के स्टिकर्स है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं अलग अलग बहुत ही खूबसूरत तरीके से बेल है, कल अलग अलग कलरों में बेल है, सिल्वर कलर में है, पिंक कलर में है, गोल्डन कलर में है, रेड में है। आप देख सकते हैं कि किस तरीके से क्रिसमस का जो है कि एक टॉय भी है लटका हुआ, वो बेहद ही खूबसूरत है। और साथ ही साथ छोटे छोटे टॉय भी क्रिसमस के हैं जो अपने आप में एक आकर्षक क्या केंद्र बना हुआ है। और बता दें कि पच्चीस तारीख को जिस तरीके से क्रिसमस मनाना है उसको लेकर के दुकानों में भी काफ़ी भीड़ देखने को मिल रही है, लोगों में उत्साह है। क्योंकि पहले जब ये क्रिसमस जो था वो सिर्फ क्रिश्चियन समुदाय के लोग मनाते थे, लेकिन अब धीरे धीरे हर समुदाय के लोग मनाने लगे हैं। और हम आपको बता दें कि देखिए कई तरीके के यहाँ पे जो किस क्रिसमस ट्री बनाए जाते हैं वो बड़ा से लेकर के छोटा तक भी है और छोटा ट्री भी है। साथ ही साथ आपको दिखा दे बड़ा ट्री भी है। हर प्रकार के यहाँ पे हर साइज में क्रिसमस के जो है ट्री है यहाँ पर। आपको बता दें ये क्रिसमस का कैप है। और हम आपको बता दें कि देखिए किस तरीके से आ, बता दें कि ड्रेसेस भी यहाँ पर उपलब्ध है। साथ ही साथ जो ट्री में बनाए जाने के वक्त जो बॉल का इस्तेमाल होता है ये बॉल भी है यहाँ पे और सब के अलग अलग कीमत हैं। साथ ही साथ स्टार्स हैं, देखिए रंग बिरंगे स्टार्स हैं, यानी कि ये सब जो स्टार्स हैं जब क्रिसमस ट्री बनता है तब जाकर के इसको सजाने का काम आता है। साथ ही साथ पूरा पैकेज है, गिफ्ट्स वगैरह जो सजाया जाता है ट्री में वो यहाँ पर अवेलेबल हैं। बच्चों का ड्रेस भी अवेलेबल है, आप देख सकते हैं क्रिसमस के लुक में ही है। ये सांता क्लॉज का पूरा ड्रेस है और ये बच्चों के लिए ये ड्रेस है। साथ ही साथ कई तरह का, कितने का है ये?
ये एक सौ तीस। हाँ,
अच्छा, बॉल्स वगैरह कैस किस तरह का है,
बॉल्स देखिए ये सब आएगा।
क्या रेंज है इसका?
इसका एक सौ सत्तर।
छह पीस का है।
हाँ, गिफ्ट्स में आप देखिए गिफ्ट इस तरह का आएगा।
और गिफ्ट्स वगैरह क्या है सबका रेंजेस?
ये सब ज़्यादा नहीं, एक सौ सत्तर रुपये का आएगा, कुछ नहीं इसमें ऐसा।
इस बार किस तरह का बाजार है आप लोगों का, किस तरह का बाजार है?
इस बार ठीक ही ठाक है, जैसा होना चाहिए।
तो रेट में कुछ फर्क पड़ा है क्या?
हाँ, वो तो हर साल फ़र्क पड़ता ही है।
इस बार कुछ बढ़ोतरी हुई है रेट में ना? अच्छा, ऑनलाइन बाजार के माफिक आप लोग का ऑफलाइन कितना प्रभावित हुआ है?
वो तो हम नहीं जानते हैं।
थोड़ा बहुत हुआ होगा। अच्छा, कस्टमर्स लोग आ रहे हैं क्या?
हाँ, कस्टमर तो आते हैं।
बिल्कुल, देखिए जो रुझान है कस्टमरों का वो यहाँ पर है और देख सकते हैं किस तरीके से ये रोलेक्स है और क्रिसमस ट्री को सजाने में काम आता है। ये देखिए स्टिकर्स हैं, यहाँ पर अपने फोटोज़ लगा करके आप अपना इस्तेमाल कर सकते हैं। साथ ही साथ देखिए कितनी खूबसूरत, इसको क्या कहते हैं, ये बेल है ना, ये ट्री में सजाने के लिए बेल है। आप देख सकते हैं कितने खूबसूरत तरीके से इसमें पूरा काम किया गया है, रोलेक्स से बनाया गया है। और देखिए इसका कीमत भी यहाँ पर लगाया गया है, तीन सौ बीस रुपये का ये पूरा कीमत है। और जिसका जितना काम किया गया है खूबसूरत, इसमें देखिए मैरी क्रिसमस लिख करके इसको सजाया गया है। तो आप समझ सकते हैं कि क्रिसमस को लेकर के जो बाज़ार है वो पूरी तरीके से गर्म है और लोग जो है सुबह से ही ख़रीदारी करने के लिए अपने अपने घर से निकल करके आ रहे हैं, क्योंकि अब समय नहीं बचा है। आज तेईस तारीख है और ऐसे में बता दें आपको कि पच्चीस तारीख को क्रिसमस है, तो सभी के पास कम समय है कि जो तमाम तैयारियां हैं वो पूरी कर ले। क्योंकि आपको बता दें जिस तरीके से क्रिसमस का त्यौहार को लेकर के इन लोगों में सा, साल भर से इंतज़ार रहता है और ऐसे में जब ये कोयलांचल धनबाद का जो ये हीरापुर बाज़ार है वो पूरी तरीके से गर्म है, पूरी तरीके से सजकर तैयार है और लोग आ रहे हैं, खरीदारी कर रहे हैं, क्रिसमस ट्री सजाने का सामान ले रहे हैं, सेंटा क्लोज का कपड़ा ले रहे हैं। कुल मिला के कह सकते हैं कि क्या कि यहाँ की जो तैयारियां हैं वो पूरी तरीके से ज़ोरों पर चल रही है। और हम आपको अब आगे लेकर के चलेंगे और सीधे तौर पे लेकर चलेंगे और दिखाएंगे कि चर्च में क्या कुछ तैयारियां हैं, क्योंकि चर्च में भी बड़े पैमाने पर वहाँ पे तैयारियां होती है। यीशु पर यीशु का किस तरीके से जन्म हुआ है, ये तमाम चीज़ों को झर एक झांकी के रूप में वहाँ दर्शाया जाता है और मंदिर पूरा चर्च को जो है दुल्हन की तरह सजाया जाता है वो विद्युत सज्जा के माध्यम से। तो हम आपको चर्च भी ले चलेंगे और वहाँ आपको वहाँ का भी नज़ारा दिखाएंगे। हम आ चुके हैं धनबाद के संत एंथोनी चर्च में और आप देख सकते हैं यहाँ भी तैयारियां जोरों पे चल रही है। क्रिसमस को लेकर के साफ सफाया किया जा रहा है। आप देख सकते हैं पूरा प्रार्थना सभा का जो ये कक्ष है इसको सजाया गया है, पूरा सेंटा बेल्स लगाए गए हैं, स्टार्स लगाए गए, रोलेक्स से सजाया गया है। और यही जगह है जहाँ पे प्रार्थना होगी और प्रार्थना होने के बाद ही जो है कि christmas celebration होगा। और आप देख सकते हैं साफ सफाई का भी काम चल रहा है और ये जो है पूरा बेंच यहीं पे लोग बैठेंगे प्रार्थना सभा में और यहाँ पे प्रार्थना करने के बाद ही जो है कि क्रिसमस का सेलिब्रेशन शुरू होगा। और बताया जाता है कि ईसाई धर्म में प्रार्थना करके इस प्रभु ईसा मसीह को लोग याद करते हैं और फिर एक दूसरे को क्रिसमस की बधाई देते हैं और तोहफा बांटते हैं। एक समय क्रिसमस का पर्व केवल पश्चिम देश के ईसाई बहुल इलाके में मनाया जाता था, लेकिन आज यह पूरी दुनिया भर में मनाया जाने लगा है। और यह पर्व क्रिसमस पर्व को लेकर के ऐसी मान्यता है कि लोगों के पाप से मुक्त कराने और उसे रोकने के लिए प्रभु ईश्वर अपने बेटे को भेजा था और ईसा मसीही ने लोगों को पाप से मुक्त कराने में संघर्ष में स्वयं अपना प्राप्त प्राण त्याग दिए थे, जिसके ई में क्रिसमस मनाया जाता है, जिनके याद में क्रिसमस मनाया जाता है। और हम आपको बता दें कि देख सकते हैं किस तरीके से पूरा सजाया गया है, इसे रोलेक्स लगाया गया है, पूरा साफ सफाई करके पूरा तरीके से इसको तैयार कर दिया गया है। और ये जो देख रहे हैं किस तरीके से तस्वीरें, हम अपने सहयोगी अखिलेश से कहेंगे कि दिखाएं कि प्रभु ईसा मसीह का तस्वीर है। और यहाँ पर कह सकते हैं कि क्रिसमस का जो इतिहास है कुछ साल नहीं बल्कि कई शताब्दी पुरानी है। और कहा जाता है कि सबसे पहले क्रिसमस रोम देश में मनाया गया था, लेकिन पच्चीस दिसंबर के दिन को क्रिसमस से पहले रोम में सूर्योदय के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है। उस वक्त रोम के सम्राट सूर्यदेव को अपना मुख्य देवता मानते थे और सूर्यदेव की आराधना की जाती थी। लेकिन जैसे जैसे कह दे कि समय बीतता गया और अब पूरे यह जो क्रिसमस का जो त्यौहार है, हम बता दें आपको कि अब पूरे देश भर में मनाने लगा है और देश भर के साथ साथ कोयलांचल में भी इसका धूम देखने को मिल रहा है। दुकानें में किन क्या कुछ सामान यहाँ पे उपलब्ध उपलब्ध है और क्या दर का सामान है, उनसे जानने के लिए हमारे साथ सीधे दुकानदार हैं, उनसे जुड़ेंगे। क्या नाम हो गया आपका?
आशीष जिंदल।
आशीष जी, बताइएगा, क्रिसमस का बाजार आपके दुकान में लगाया गया है, सजाया गया है, क्या कुछ खास आइटम्स हैं आपके पास?
आइटम बहुत सी हमारे पास, क्रिसमस ट्रीज़ हैं, क्रिसमस से रिलेटेड डेकोरेशन आइटम्स हैं। क्रिसमस ट्री में तीन चार वैरायटीज़ हैं अलग अलग तरह की, साइजेज़ है एक फुट से लेकर दस फुट बारह फुट तक की ट्री है हमारे पास। डेकोरेशन की आइटम है जो ट्री में सस्ती है, बॉल बेल्स वगैरह हैं, स्टार्स है, डेकोरेशन आइटम है, क्रिसमस सेंटाज है, म्यूजिकल सेंटाज है, रीत आप देख रहे हो, स्टीमर्स है आप देख रहे हैं, हमारे आपके पीछे लगी हुई है। बाकी बहुत सी डेकोरेशन ट्री टॉप वगैरह है, डेकोरेशन अभी देख रहे हैं जैसे घर वगैरह में लगाने के लिए डेकोरेशन आइटमें हैं, बहुत सी चीज़ें हैं। अब देखिए वो क्रिब सेट जो चलता है, जो चरनी जो बोला जाता है यीशु मसीह का, वो सेट है, उस तरह की बनी हुई रेडी है, अलग अलग स्टैचूज़ है हैंडमेड जो कि वॉशेबल स्टैचूज़ होती है, वो सारी चीज़ें, बहुत सी आइटमें हैं। सेंटा की कैप्स है, ड्रेसेज हैं जो सेंटा बनते हैं तो उसकी ड्रेस है, कैप्स की वैरायटी हो गई जो दो आजकल न्यू बॉर्न बच्चों में भी बहुत चलन होता है, छोटे बच्चे को बनाना है, कुछ फ़ोटोज़ वगैरह लेनी है, तो उस तरह की सभी चीज़ें हैं अपने पास।
तो रेट में किफ़ायती हुआ है
नहीं, कोई किफ़ायती नहीं है, जबकि हम बोलेंगे बहुत सी आइटमों की रेट इस बार पिछले साल से निस्बत कम हुई है, क्योंकि चाइनीज़ आइटमें बंद हो चुकी है और इंडियन है मोस्टली, तो नाइन्टी नाइन परसेंट आइटमें इंडियन है इंडियन है तो रेट्स भी थोड़ी सी पहले से कम ही हुई है, क्योंकि इंडियन होने के कारण क्या है कि अब वो लोग धीरे धीरे उसको प्रचलन होने के कारण रेट सस्ती हो रही है।
सारा सारा
समझ में आने की चीज़ है, रेट पिछले साल से कम है, बढ़ी नहीं है।
तो पिछले के पिछले साल के मार्फत इस वर्ष जो है रेट काफ़ी कम है और इसको लेकर के जो भी दुकानों में सामान उपलब्ध हो निन्यानवे परसेंट सामान इंडियन मेड है और इसको लेकर के लोगों में खासा उत्साह है और लोग ऐसे भी चाह चाहते हैं कि जो इंडिया से बनाया हुआ सामान है वो ज़्यादातर हम इस्तेमाल करें और ऐसे में यह दुकान में इंडियन मेड जो क्रिसमस के जो सामान है वो उपलब्ध है। क्रिसमस ईसाई धर्म के बड़ा ही महत्वपूर्ण त्यौहार है और इसको लेकर के तैयारियां जो है पूरी कर ली गई है। और आपको बता दें कि हम इस वक्त संत एंथोनी चर्च में हैं और देख सकते हैं पूरे जो है चर्च परिसर को दुल्हन की तरह सजाया गया है और पूरी विद्युत सज्जा से सजाया गया है। लाइटिंग की अलग अलग प्रकार की जो है लाइटिंग की व्यवस्था की गई है। आपको बता दें कि साथ ही साथ कई तरह की यहाँ पर कार्यक्रमों का भी आयोजन किया जाना है और देख सकते हैं कि जहाँ जहाँ प्रभु यीशु का जो तस्वीर है वहाँ पर जो है लाइटिंग की खासा व्यवस्था की गई है। और बता दें आपको कि ईसाई धर्म के लोग इस दिन जो है यीशु मसीह के जन्मदिन के रूप में मनाते हैं। भारत में भी ईसाई धर्म के साथ साथ अन्य सभी धर्म के लोग क्रिसमस का त्यौहार बड़े ही धूमधाम से मनाते हैं। और यहाँ पर हम आपको बता दें कि देखिए प्रभु यीशु का जो है कि यहाँ पे तस्वीर है और देख सकते हैं यहाँ पर कैंडल जो है वहाँ ना जले उसको लेकर के यहाँ पे कैंडल स्टैंड भी लगाया गया है ताकि वहाँ पे कैंडल ना जला करके इस जगह पर कैंडल जलाए। और हम आप दिखा सकते हैं किस तरीके से साफ सफाई करके पूरी तरह से इसे तैयार कर दिया गया है। विद्युत सज्जा भी की गई है, लाइटिंग की भी व्यवस्था की गई है ताकि जब रात हो तो इसकी सजावट में चार चांद लग सके, इसका भी खासा ख्याल रखा गया है। और देख सकते हैं दोनों ओर जो है कैंडल स्टैंड लगाए गए हैं। तकरीबन हम आपको बता दें कि इस स्टैंड में एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह यानी कि छियासठ सिक्सटी सिक्स कैंडल जो है एक बार में जलाया जा सकता है इसमें कैंडल स्टैंड में। और छियासठ उधर हम बात कर ले तो लगभग एक सौ बत्तीस कैंडल्स जो है एक बार में जलाया जा सकता है। और इसको लेकर के किसी तरह का, क्योंकि कैंडल है उससे आग निकलता है तो किसी तरह का कोई बात ना हो, उसको लेकर के खासा ख्याल रखा गया है। और हम पूरी चर्च परिसर को हम दिखाना चाहेंगे कि किस तरीके से लाइटों से सजाया गया, पूरा दुल्हन की तरह इसे सजा करके तैयार कर दिया गया है। अलग अलग रंगों का जो है कि पूरा राइस लाइट लगाए गए हैं। यहाँ पर विद्युत सज्जा की पूरी व्यवस्था की गई है। साथ ही साथ चर्च के दाहिनी ओर की अगर हम बात करें उसे भी पूरी तरीके से सजाया गया है। जो यहाँ के लोग हैं, कमेटी के जो सदस्य हैं, हम बता दें आपको कि वो लोग पूरी तरीके से यहाँ पर लगे हुए हैं इसकी सजावट में लेकर के, इसके आयोजन को लेकर के पूरे हॉल में जो है कि इसका अलग से व्यवस्था की गई है। क्या कुछ कार्यक्रम होगा, किस तरह से कार्यक्रम होगा, कौन-कौन लोग शिरकत करेंगे, कितने बजे से कार्यक्रम होगा, कितनी धूम मचेगी, क्योंकि पच्चीस तारीख को क्रिसमस का सेलिब्रेशन है, लेकिन इसका जो धूमधाम है वो चौबीस तारीख से ही दिखना शुरू हो जाता है। और इसको लेकर के जो क्रिसमस को लेकर के जो क्रिश्चियन समुदाय के लोग हैं उसमें खासा उत्साह रहता है। और ये पूरा जो आप देख रहे हैं ये चर्च है और चर्च में जो लोग हैं, हम कुछ यहाँ के सदस्य हैं, इनसे जानेंगे किस तरह की तैयारियां चल रही है।
हम लोग तो यहाँ पर सबसे पहले तो गौशाला बनाया गया है, जहाँ पर ईसा मसीह का जन्म हुआ था, तो वो एक चिन्ह है। और इसमें हम लोग जो मूर्ति है वगैरह है, माता मरियम है, जोसेफ है, बालक यीशु है, उसके साथ तीन राजा जो उनसे मिलने आए थे, जो गडेरिया थे, जो सबसे पहले उनसे मिलने आए थे, उनका मूर्ति हम लोग डालेंगे। और देख ही रहे हैं हॉल में गिरजा होगा, क्योंकि भीड़ इतनी रहती है, लगभग पाँच छः हज़ार का भीड़ रहता है, इसीलिए हम लोग हॉल में कर रहे हैं। और यहाँ भी चेयर लगाएंगे, स्क्रीन लगेगा यहाँ पर, जिससे लोग डायरेक्टली जो भी हो अंदर हो रहा है वो देख सके। और तो हम लोग देख ही रहे सजावट है,
बिल्कुल पूरी तरीके से दुल्हन की तरह सजा दिया गया।
दुल्हन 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 की तरह बिल्कुल।
अच्छा, हमको ये बताइए क्रिसमस क्यों मनाते हैं आप?
क्रिसमस हम लोग इसलिए मनाते हैं कि एक समय ऐसा हो गया था कि पूरे विश्व में पूरे विश्व में अराजकता आ गया था, है ना। जो बड़े लोग हैं, जो गरीब लोग हैं, उनको तंग कर रहे थे, उनको सता रहे थे, लोग पाप की ओर जा रहे थे। तो ईसा मसीह इसलिए जन्म लिए ताकि वो दुनिया का पाप अपने ऊपर ले सके और दुनिया को शुद्ध कर सके। इसीलिए उनका जो मृत्यु है उनका जो मृत्यु है बहुत ही यंग एज में, क्योंकि वो लोगों का पाप अपने ऊपर ले लिए थे, उनका पाप का ये, तो इसीलिए हम लोग।
आप बताइए कितना उत्साह रहता है, क्योंकि साल में एक बार आता है, और क्या कुछ तैयारियां होती है क्रिसमस को लेकर?
हाँ, सबसे बड़ी बात तो ये जो क्रिसमस का त्यौहार है ना, हमारे क्रिश्चियन कम्युनिटी में सबसे पहली बात तो दिसंबर के मंथ में आती है। और दिसंबर दिसंबर के बाद जो वो बीच का जब जो टाइमिंग गैप होता है ना, लोग मतलब इंतज़ार करते हैं कि कब वो दिसंबर आए, है ना। पूरा जो हमको लगता है ना, हमारा जो आगमन का काल जब घुसता है, क्रिस्त राजा का पर्व होता है आपका, क्राइस्ट the king, एक बहुत बड़ी त्यौहार है हमारी। उसके बाद से लोग क्रिसमस के लिए इस तरह से मतलब व्यस्त हो जाते हैं ना कि इसमें मतलब क्या कहने लायक ऐसा कुछ नहीं रहता है। बच्चे, विशेषकर बच्चे लोग तो इतना उत्साह होते हैं, नया कपड़े है ना, हर चीज़ नया नया रहता है, घर को सजाना, हमारा जो क्रिप होता है ना, हमारा सबसे बड़ा चर्नी, उस पर किस तरह सजाना है, घर को सजाना है, लोगों का अपना अपना।
चर्च के अलावा घर पे भी आप लोग क्रिसमस ट्री को सजाते हैं, वहाँ भी एंजॉयमेंट होता है।
हाँ, सजाते हैं। नहीं नहीं, सब जगह सब जगह। और सबसे बड़ी बात है कि जो हम लोग क्रिसमस गैदरिंग होती है, वो कम्युनिटी के लोग एकत्र होते हैं और इसको उत्साह से, हाँ, एक गैदरिंग टाइप का हमारा सब लोग क्रिसमस गैदरिंग को मनाते हैं। एक बार फिर, फिर मतलब क्रिसमस के पहले फिर से जुड़ते हैं लोग, सब उसको उत्साह से मनाते हैं। और अभी तो देखा जा रहा है कि वो एक प्रकार का शोभा यात्रा कार्निवल की तरह से इसको यूज़ कर रहे हैं। अभी जैसे अभी बहुत सारे जगहों में, रांची में, कलकत्ता, वो मेट्रो सिटीज़ में तो होता था कि बड़े बड़े पैमाने पे रोड शो की तरह क्रिसमस गैदरिंग को और लोगों को इसका संदेश देने का इसको यूज़ कर रहे हैं लोग। और अच्छी बात है, हम लोग भी चाह रहे हैं कि आने वाले दिनों में फ्यूचर में भी इस तरह से करें, लोगों को जानकारी दे कि एक्चुअल में क्रिसमस है क्या, है ना। बहुत से लोग जानते हैं बड़ा दिन आया, लेकिन बड़ा दिन है एक्चुअली क्या, जिसको क्योंकि ये जन्म का त्यौहार है, है ना।
अच्छा, इसे बड़ा दिन क्यों कहा जाता है?
हमारे जो जो हमारे प्रभु है, जिसको हम लोग जिसको हम लोग मानते हैं, हम लोग उनका एक जन्मदिन है ना, इस दुनिया में आए और एक चले भी गए। लेकिन लोगों का एक अपना एक कहना है कि लोग आते हैं चले भी जाते हैं, लेकिन आने का जो पल है वो बहुत खुशी का होता है। तो बस कहा जाए तो क्रिसमस हमारा जन्म, यीशु का जन्म का त्यौहार है।
अच्छा, आज के दिन जो है सेंटा क्लॉज का क्या कुछ है,
सांता क्लॉज देखिए, इसका होता है ना मैसेज देना है ना, खुशी बांटने का, जो बच्चों में उत्साह जगाना, या हाँ है ना, वो होती है।
उनके जन्म को लेकर के जो गिफ्ट्स वगैरह भी
वो बच्चे को चॉकलेट बांटता है, कुछ गिफ्ट देती है, और बच्चों में जो उत्साहपन आता है वो बढ़ जाता है, है ना, ये सब है।
तो चर्च में पूरी तैयारी कर ली गई है।
हाँ, लगभग तो आप देख ही रहे हैं, है ना, लाइट वगैरह हमारा जो नाइट मास नाइट सर्विस वगैरह दस बजे से और लगभग बारह बजे जो होता है ना मिड नाइट, वो उसका मेन ये होता है। उस समय लोग ट्वेंटी फिफ्थ ऑलमोस्ट स्टार्ट हो जाता है, तो एंजॉय करते हैं।
क्या कुछ आयोजन है खास तौर पे?
ख़ास तौर पे जो हमारा जो चर्च का जो मेन फंक्शन होता है ना, वो जैसे हमारे आप हर धर्म के लोगों में ना प्रार्थना होती है मंदिर में कृष्ण, तो हमारा उस स्पेशल जन्मदिन के लिए जो हमारे जो प्रीस्ट होते हैं उसका अलग आयोजन होता है, उनके जन्मदिन का अलग पार्ट होता है उसके लिए। और।
तो बिल्कुल देखिए, क्रिसमस को लेकर के जो तैयारियां हैं वो पूरी कर ली गई है और लोगों में उत्साह है कि कितना जल्द जो है अब चौबीस तारीख का जो मिड नाइट है वह वो आए और लोगों जो है इस पल को जो है मतलब मिस नहीं करना चाहते हैं। और जैसा कि इन्होंने कहा कि दिसंबर का जो महीना घुसता है उस वक्त से ही लोगों का बेसब्री से इंतज़ार रहता है कि आखिरकार कब वो दिन आए, कब पच्चीस दिसंबर आए कि हम क्रिसमस को बेहद ही खुशियों के पल और यादगार तौर पे इसे मना सकें। फिलहाल लेकिन कह सकते हैं कि संत एंथोनी चर्च में जो तैयारियां हैं वो पूरी कर ली गई है और यहाँ पूरी चर्च परिसर को जो है लाइट से दुल्हन की तरह सजा दिया गया है और इसका जो आकर्षक है, इसकी जो भव्यता है वो आपको रात में देखने को मिलेगी, क्योंकि किस कई तरह के यहाँ पे रंगारंग कार्यक्रम भी होगा और इसे पूरी तरीके से अलग अलग लाइटों से भी सजाई गई है। तो कहीं ना कहीं कह सकते हैं, अगर आप इसकी, हम लोगों से कहेंगे कि अगर आप इसकी भव्यता को देखना चाहते हैं, पूरी तैयारियाँ को देखना चाहते हैं तो एक बार संत एंथोनी चर्च जरूर आएँ। चर्च परिसर में आप देख सकते हैं हमारे पीछे ये चर्ची भी बनाया गया है और ये पूरा चर्ची जो है पुआल का बनाया गया है और इसे आम हम लोग आम बोलचाल भाषा में गौशाला भी कह सकते हैं। और इसमें एक मैसेज दर्शाने की कोशिश की गई है और इसमें प्रतिमा को भी स्थापित किया जाएगा कि इसमें जब प्रभु यीशु का जब जन्म हुआ था तो उस समय वक्त जो है कई राजा आए थे उनसे मिलने के लिए। ये तमाम झांकियों को यहाँ पे दर्शाया जाएगा और तमाम चीज़ों को देखिए यहाँ पर बनाने की तैयारी की गई है। और हम आपको तस्वीरों के माध्यम से दिखाएंगे कि ये जो पुआल के माध्यम से ऊंचा वाला जो जगह दिखाई दे रहा है वहीं पर जो है प्रभु यीशु का जन्म स्थल बनाया गया है, वहीं पर जो है प्रभु यीशु का जो है बा, बा, बालक के रूप में वहाँ पर दर्शाया जाएगा। साथ ही साथ अन्य चार पांच और मूर्तियाँ होंगे, रानी होगी, राजा होंगे जो इनसे मिलने आ रहे आए थे, वो तमाम जो है यहाँ पर ऊपर मूर्तियाँ भी यहाँ पर लगाई जाएगी। और कुल मिला के कह सकते हैं कि लोग इसे जो है बुराई पर अच्छाई की जीत के तौर पे मनाते हैं। और क्रिसमस का जो त्यौहार है ईसाई धर्म के लोगों के लिए नया साल होता है। हर साल की तरह इस साल भी यानी दो हज़ार कह सकते तेईस में भी जो क्रिसमस डे जो मनाया जाएगा पच्चीस दिसंबर को मनाया जाएगा। और इसको लेकर के पूरी तरह से संत एंथोनी जो चर्च है वो सजकर तैयार है। कैमरामैन अखिलेश के साथ Vikas Kumar, T V forty five, Dhanbad.